नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
संसद के बजट सेशन के आखिरी दिन लोकसभा में शनिवार को राम मंदिर निर्माण के धन्यवाद प्रस्ताव के साथ चर्चा की शुरुआत हुई। प्रधानमंत्री Narendra Modi 42 मिनट की स्पीच में अपनी सरकार की पाँच साल की उपलब्धियां गिनाईं। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछला पाँच साल देश के रिफॉर्म, ट्रांसफॉर्म और परफॉर्म का रहा। पीएम ने कोरोना जैसी विपरीत परिस्थिति में संसद की कार्यवाही, पेपरलेस पार्लियामेंट की शुरुआत और सत्रहवीं लोकसभा में संतानवे प्रतिशत प्रोडक्टिविटी की प्रशंसा की। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि लोकसभा चुनाव से पहले देश में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी सीएए लागू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि सीएए देश का एक्ट है, इसे हम यकीनन नोटिफाई करेंगे। इसे चुनाव से पहले नोटिफाई किया जाएगा और चुनाव से पहले इसे लागू भी किया जाएगा। उत्तराखंड के हल्द्वानी में हुई हिंसा को 48 घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं। प्रशासन ने इलाके में इंटरनेट बंद कर दिया है। तीन दिन से बनभूलपुरा में कर्फ्यू भी लगा दिया है। प्रशासन ने अब तक 5000 उपद्रवियों पर एफआईआर दर्ज की है। 19 नामजद हैं और चार लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुए 19 दिन हो चुके हैं, लेकिन श्रद्धालुओं का सैलाब कम नहीं हो रहा है। शनिवार यानी वीकेंड पर अयोध्या में फिर से हाउसफुल जैसे हालात हैं। भक्ति पथ पर पैर रखने की जगह नहीं है। इस पथ पर ही हनुमानगढ़ी, कनक भवन और दशरथ महल हैं। श्रद्धालुओं की सबसे ज़्यादा भीड़ हनुमानगढ़ी पर है। यहाँ एक किलोमीटर लंबी लाइन लगी हुई है। हालांकि इतनी भीड़ के बावजूद एक घंटे में हनुमानगढ़ी में दर्शन हो रहे हैं। संसद में बजट सेशन के आखिरी दिन गृह मंत्री अमित शाह ने 30 मिनट तक स्पीच दी। उन्होंने कहा कि गुजरात में एक कहावत है कि हवन में हड्डी नहीं डालते। जब पूरा देश आनंद में हो तो आप भी इसमें शामिल हो जाइए, इसी में भलाई है। मध्य प्रदेश में आज यानी 10 फरवरी के दिन लाडली बहना योजना की नौवीं किस्त ट्रांसफर की गई है। लाडली बहना योजना के तहत एक दशमलव दो नौ करोड़ बहनों के खाते में पंद्रह सौ छिहत्तर रुपये की राशि ट्रांसफर की गई है। शिवराज सरकार में मई 2023 में लाडली बहना योजना शुरू की गई थी। मध्य प्रदेश में अगले चार दिन तक मौसम बदला रहेगा। कहीं गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश होगी तो कहीं तेज आंधी चलेगी। शनिवार रात में बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी और बालाघाट में बूंदाबांदी हो सकती है। तेरह फरवरी तक जबलपुर, ग्वालियर, सागर, रीवा और नर्मदापुरम संभाग के कई जिलों में बारिश होने का अनुमान है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।